छतरपुर के पूर्व पुलिस अधीक्षक भी साइबर ठगों के कारनामे का शिकार हो गए। साइबर ठगों के हौसले इस कदर बुलंद हैं कि उन्होंने पुलिस अधिकारियों के नाम से ठगी करने में भी डर नहीं लग रहा है। ताजा मामला छतरपुर शहर से सामने आया है, जहां के एक युवक से साइबर ठगों ने छतरपुर के पूर्व पुलिस अधीक्षक के नाम से फर्जी फेसबुक आईडी बनाकर पैसे मांगे हैं। हालांकि युवक की जागरूकता के चलते वह ठगी का शिकार नहीं हुआ। बाद में उक्त युवक ने साइबर ठगों से हुई बातचीत के स्क्रीनशॉट सोशल मीडिया पर डालकर साइबर ठगों के इस कारनामे को उजागर किया। जानकारी के मुताबिक साइबर ठगों ने छतरपुर के पूर्व पुलिस अधीक्षक सचिन शर्मा के नाम से फर्जी फेसबुक आईडी बनाई है और इसी आईडी से मैसेज डालकर पैसे मांगे जा रहे हैं। इसी क्रम में छतरपुर शहर में रहने वाले एक युवक के पास भी गुरुवार को मैसेज आया, जिसमें कुछ आवश्यक कार्य होने का हवाला देकर सत्ताईस हजार रुपए की मांग की गई। इतना ही नहीं, ठगों ने तुरंत ही अपनी बैंक डिटेल भेजकर जल्द से जल्द पैसे भेजने की बात भी कही, लेकिन युवक जागरूक था और उसे पता चल गया कि यह किसी साइबर ठग का काम है। बाद में उसने साइबर ठगों से हुई अपनी बातचीत के स्क्रीनशॉट वायरल कर दिए और इस मामले को अब छतरपुर सीआईडी ने संज्ञान में लिया है।